गुरु बैस्ट नवका अनुगत्य में स्रिधाम प्रेजमंडल परिक्मा करते करते अभी जहां पर गुबस्तित हुए हैं यह स्थान का नाम मान सरवर है जा नाम है मान सरवर है यह जो मान है यह एक प्रेम पिसे से हैं इसलिए साधारन जगत में भी त्रियां मान करती है ले वरिखिन साधारन जगत का जिए मान हैं, वो कभी-कभी क्रोध में भी परिनत हो जाता हैं। जैसे किसी कारणों से पत्री ने मान कर ली। अगर पत्री टाइम के अनुरूप, अगर पत्री को नहीं मनाए ना फरी क्या होता है। फिर वह मान फिरे दिरे क्रोध में परिनत होता है। कभी-कभी इतना क्रोध में परिनत हो जाता है। कभी वह मान मृत्तु का भी कारण बन जाती। कैसे इसी जगत का जो प्रे में हैं, पहले स्टार्ट होता हैं, I love you. फिर कुछ दिनी बाद में आता है, I killed you. फिर कुछ दिनी बाद में आता है, I killed you. फिर फिर खोट में जाकर के, चक्र लगाते हैं। लेकिन ये जो मान हैं, ये जो मान हैं, ये मान कोई साधरन मान नहीं है। ये जो मान हैं, कैसे जब दीरे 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 ते सरथा, सातु संग, बहजन क्रिया, अनक निपृति, अरुति, अनौ्दि, निश्टा, आस्तफि, भाव और प्रेव, जम ये प्रेव चानता को प्राप्तटर करता हैं, फिर धीरे ध्रे सनेय, फिर धीरे ध्रे मान, फिर प्रणय, फिर राज, अनुराघ भाव, फरिजागर के महाभाप और हो महाभाप उस्वरुपात्री राधा जातुगाणी इसलिए कि ये मान एक धिवा मान है इसलिए स्री रुपोगो स्वामी करते स्री गुजल निर्मनी ग्रन्थ में बड़ा सुंदर इसकी ब्याख्या करते हैं मान कहते हैं है और इसको मान किसे अंदर में इस्षा है डाही करने का प्याहर करने का अंदर में टो इस्षा है लेकिन इससा कुछ नhmatiques अब किसित्स हो गया जो कारण ये दोनों को मिलने नहीं दे रहा इसलिए इसको कहते हैं मान कदी जो मान है कदी ये मान तो तरका है कदी एक है आहे तुकी और ये कह साहे तुकी कद आहे तुकी मतलब किया बिना कारण भी कभी कभी मान हो जाता है बिना कारण भी रादारा ने क्यों मान करती कारण किया है कि जो मान है ये एक रस मिशेस है देखना ये अप्राकिरत जगत का जो चाया है ये जगत है वहाँ पर सब कुछ है लेकिन उसका चाया ये है लेकिन वहाँ तो सब के सब विशु दरूप में है वहाँ पर विशु दरूप में लेकिन यहां बिक्रित रूप में इसी जगत में देखना अगर पती पतीनी में किसी कार्ण से मान हो गया अगर 8-10 दिन तक अधर बाद ही नहीं हुई है देखना उसको बात में फर जो पात करते हैं उसमें एक नए रस आता है उसमें एक नए रस आती है क्यों इतना दिन तक इसलिए नतथा विप्र लंबेना संभोग पुर् करने से क्यों मान करती है जो मान है कर दिये प्रेव दने वाले और राधाराणी को उदान ने दिया एक स्वस्त धर पने हैं यह कृष्ण के मन में जो जो इच्छा है वस्वत्ह ये राधाजी की अंदर में अपनी आप प्रतिविम बरूफ में अपनी आप्रसिफलत होता है जब रादारानी समझ की है क्रिष्ण अभि में अधर मान कुछन, अभि क्रिष्ण खुसी होगा तो रादारानी अपनिया आप मान करे वागी इसलिए कहते हिए अहई तुकी, लेकिनी बताये और एक है तुन करके कहते हैं तीन तरका मान होता है तो उसको बरना किया जैसे एक समय राधा राणी एक सुन्दर फुलों के माला बनाया जो कि बिना धागा के सुन्दर माला बनाए माला बना करके स्री स्याम सुन्दर गला में उनने पहिना है अभी स्याम सुन्दर ने देखा अभी अगर गले में माला रहेगा तो तो राधारानी से मिलने के लिए ये माला ये बीच में एक प्रतीबन है इसलिए स्री स्याम सुंदर माला को उतार करेके उनने किसी पेड़ को उपर में लटका देते हैं जब लटका देते हैं इतने में एक तोता अभी स्री स्याम सुंदर का प्रसादी माला देखर के वो तोत सुन्दर का इह प्रसादि माला ये तोते को पास में कहिश्ञ आया, इतने में स्री ही roti उसको आनार का लोब दिखा अथि आंडग 딱 लेकि अपना च्छोटी हरा इतने 말ात्य के इतनुक्त सीओ रादह दक़ों गई लेकिन यह स्याम सुद्र का प्रेम करना आता ही नеж Ling फ़ीव में राधाराई मान कर लेती है इसलिए करती चीज को देख करके कभी राशलिला करते करते कभी स्याम सुंदर चंदरावली को कभी कंदे पर हात रग लेते कभी इसी कारणा भी कभी राधाराई मान कर लेती है कभी कभी इसी कारणा से मान कर लेती है इसको कहते दृष्टवा क करते देख करके और कुछ हो माने हैं करते अनुवान करके करते अनुवान करके जैसे राधारानी सुन्दर उनने कुझ बनाया स्याम सुन्दर बले इसी समय में हम आकर दोनों मिलेगे अभी राधारानी कुझ बनेया सक्षियों को साथ में लेकिन जो निर्दिष्ट समय में ज उनको तो और कहीं नहीं लेगे यह अन्मान से कभी-कभी राधाराणी मान कर लेती हैं कभी-कभी सुरुत्वा कभी-कभी यह सून कर जो इमान कर लेती हैं पर सून कर कैसे जब स्याम सुन्दर कईया चराने के लिए सखाओं को साथ में आते हैं पर कभी कुसम सरवर में आते ह यहां पर गया चराने के लिए इतने में स्री राधाराणी अपना हाथों में बड़े सुंदर एक फुलों की माला जो बनाई हुई फुलों की माला और तो उन्हें चंपक फुस्प और राधाराणी सुंदर पान की बिडिया बना करके प्रिंदा को हाथ में भेश देती है कु साथ में बरावर है जब स्याम क्र зарाइने का छर्ड रंत करते हैं अभी राधारानी इसने मिलने करूं कब स्री किस्वर की समें मिलना करू इतने में कृष्ण बाहना बनाते हैं कद मैं जा रहा हूं किसी उत्सव में और किसे सक्खाव से मिलने के लिए वहीं पर बाहना बना करके कृष्ण आते हैं किसे राधारानी से मिलने के लिए इतने में कद चंद्रावली का जो सखी वो पत्मा वो देखती रहती है स्याम सुंदर तो कहीं आए अभी इधर चंद्रावली भी कुझ्यों बनागर वैट हुई और उधर स्री राधारानी भी कुझ्यों बनागर वैट हुई दोनों कुझ्यों बनागर वैट हुए अब ये पज्मा ढोंड रही है कृष्ण गय तो गय का जरूर एही पर खही है इतने में जब कृष्ण आते रहते हैं पीच में ये पज्मा मिलती है बहुत है स्याम सुंदर चलो मेरी सक्की कुझ बना कर वैठे हुए लेकिन अभी स्याम सुंदर तो राधारानी से मिलने के ल आप घी को बेशे नहीं खा सकते हो उसमें पूरा मिलाओ ने सबीची में डालो तब ही जाकर आप घी को खा सकते हो लेकिन जो मधूस नहा है जो मधू है उसके लिए किसी चीजी की जरूर होते नहीं आप मधू को बेशे खा सकते हो किसमें मिला करें खा सकते हो किसमें मिला इसलिए राधा राणी का जो प्रेव सर्बस्रेश्ट प्रेव हैं अभी सियाम सुंदर बहाना बनाते वल देखो आज मेरे कही निमत्र जरूर जाना आएं इतने में चंद्रावली आजाती है बले हमें सब कुछ पता तुम कहा जाना चाह रहे हो इतने में चंद्रावली जोर एक है बिझ्यखन सूक है एक है मझिभाज सूक है एक है सुभा है और एक है सुखमत ही इसे करके वहाँ पर पाच तरगा सूक बताए कज यह तोता यह आगास मार्गमी यह उठता रहता हैं तोता देखता है कृष्ण कहा जा रहे इसका गत्ती भी थी क्या है और वही उनको सारे ख़वर वही सुक देती रहती है अभी ये सुक ने देखा स्याम सुंदर तो पीच में ही अपरन हो गए इतने में तोत्ता आकर के राधाजी को ले राधे तुमने जो आज इतने सुंदर कुझे बनवाया इतने सुंदर तुमने स्रिंगार किये ना सब वेकार बले क्यों क्या हो गया बले बीच से तो स्याम सुंदर गही अपरन हो करके चली गए बले क्यों कौन ले गए बले चंद्रावजी बावास राधार नी तो दुर्जय मान करे बढ़े राधार नी दुर्जय मान करके वा आखा जो भुरूरू है उसको भी चंदन लगा करके सफेद कर दो, इसको कर दो, अभी स्याम सुन्दर चंद्राबली से मिल करके बड़े लेट में आते हैं, इतने में स्री राधाराणी प्रस्न करती है, अभी तर स्या कर रहे थे, कहां गई थे, राधाराणी को पता है, इतन अभी लटा को देखर तेरी याद आज़े, और मेरे तमाल प्रिखों को देखर मेरी याद आए, मनत तुम और मेरे जेशे मिल नहीं, इसलिए मैं राधा में ब्यहस हो गया, और हो साया न जद्वी जद्वी आ रहा हूँ, इतने में राधाराणी बले और जूट बोलने का मैं जल्दी जल्दी आ रहा है था ना बीच में कांटा चुप गई, वो खोन निकल गया है, इसलिए तब स्री राधाराणी कहते है नील रोहिता, नील रुद्रा, इसलिए नील कृष्ण देखने में नील राधाराण, रोहिता मतलब लाल, मतलब कृष्णा का सरीय में, चं जहां पर श्री प्रवदानंद सरस्थी कहते हैं, जत कीम करिशु बहुतो खलुका कुभाणी, नित्यम परस्य पुरुसस्य सिखंड मौले, जस्या कतार सनिते प्रिसभानु जाया, तद के लिकुंज भवनांग निमार जनिस्या, प्रवदानंद यही पर प्रार्थना करत हैं, कब मेरे ऐसे सोब भागे होगा, जिस लिकुंज में स्री किश्वरी जी मान करके बैची हुई, और स्याम शुदर आ करके राधा जी की बात तो छोड़तो, उनकी मंजरी सक्कियों को पास में हाथ जोड़ करके गिड़ गिड़ाते हुए, बले हे राधे सक्कियां साथ में हमारी मिलन कराओ, इसलिए प्रार्थना करते हैं, अभी स्याम सुदर को निकाल दी, अभी क्या करेंगी, इतने में ललिता को पास में जाती हैं, कहते हैं, बताओ अभी क्या करें राधा हैं, इनका काम है, जय जय राधा कृष्णर जुगल मिलर आरती परे लली मिलन के सकराओ, अभी ललिता को पास में गए, बताओ अभी क्या करना, बले देखो, राधा रानी भी तुमारी विर्या में जैसे दुखी, तुम भी वेशे दुखी, दोनों दुखी हो, इसलिए एक काम करो, तुमना एक गंधर मिली रूपधार में करो, और करके बड़े स तुम राग को गाओ, इतने में सियाम सुंदर, इतने सुंदर उनने राग रागिनिक आते हैं, जिसे राग को सुन करके बिख्य से बधुजरना शुरू हो जाता हैं, और सारे पथर पिघल लगी जाते हैं, और सब के सब, एक की हो लोगाने, की हो इचे लोगाने, पकच, यहां पर कोई डक्टर है, रामानद कोई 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 है, यहां पर कोई रामानद कोई रामानद कोई है, यहां पर कोई रामानद कोई रामानद कोई ह अब पहुंचे ना अपना बस जाना पागाली मायरा किछी वहले ना दोड़ातार मुगरी अरे बंगली मात जिले एक बलसी ब्रिंदाव नभी आरी लाल की अब ही ँणा बड़े सुनदर राग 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 रगाते हैं इतने सुनदर राग उनने काई जिस राग को सुनकर के सारे करतेज बारि हदाम जयथा भी नभी निवरे कि जयदे deshalb आरी प्रतर पी गल लि लग गये पाने जड़ होने लग गया बिखर सम्दु जण ल पानी जड़ होने लग गए अब राधाराणी ये राख को सुन करके उनके रिदय में जो कृष्ण का प्रती मिलन का जो बिरह था अभी धिरे फिरे उनका मन का बिरह धिरे तरे कम होते जा रहा है इतने में स्याम सुन्दर वहां से आते हैं राधाराणी कहती है देखो तो वो कोन है बले स्वर्गे से कोई गंधर भी आई है बले उसको भुला करके ले आओ उसकी भज़न सुन करके मेरा मन जैसी सुषितल हो गया अभी स्याम सुन्दर को ले करके आए कि पले तुम ब्राध जिसको मैं स्रिंगार करती हूँ, सारे मन उसको सुशितल हो जाता हूँ, देखो हमारी जो सकी सी राधाराणी यह भी कृष्ण भिरह में बड़ी दुखी है, आप खोड़ी से इनको चरन दवा दो इनको थोड़ी से स्रिंगार कर दो, बास कृष्ण का हात पर्त होते ही उनकी हिरतय का सारे मान खत्म हो गया, इतने में राधाराणी समझ गई, भईया जब तक मैं स्याम सुंदर से नहीं मिलोगी, तक कभी मेरी बिरह दूर नहीं हो सकता है, लेकिन इनके हाथ से क्यों मेरी बिरह दूर हो गये, बले लली, इतने में जोर जबर जशितम कपड़ को हिस देते ना, आशियाम संतर का रूख ही प्रकट हो जाता है, इसलिए वही स्थान है, जो सरवर देख रहे हैं, यह सरवर का ना मान सरवर है, राधाराणी हम्याराणी जोक्र सितम गली, ना मान गली, राधाराणी यहीं पर आती है, और यहीं पर क्ृश्न खिर नहीं मेरी प्रश्न होता है बहाया इतना क्या आखों में आसु था यो के इतना बड़े सरोवर बन गया बल् हां, जब स्रीमन महा प्रहु जब कृषने राधा जी की भाव लेकर के महा प्रहुरूम में आये जब महा प्रहु क्रिष्णे घर्टन में लिटे करते थे यही स्थान है जहां पर ही जब राधारा निचा मान नहीं चोड़ती है स्याम सुंदर महरु मुकट उतार कर रख देते हैं आपना बंस्वरी उतार कर रख देते हैं रहादे कर देते हैं माध्यमाराजी बोल रहते ना जब गुरुजी को साथ महाते थे इतने भ़क्त नहीं होते ते बंगाली वक्तों कुछ होते थे, हम वो कुझों का अंदर में कुरुजी बैठते थे और बड़ी भाव से गुरुदेव बड़ी कथा सुनाय करते थे और गुरुदेव लौट बोड़ुखाते थे, बल्दी बृख्य साधारन नहीं, कृष्ण समय का बृख्या, इनने कृष कि ए दिला रखे में हमारे की प्रवेसो, पंचा कलब दरुषट्र, कृपा, शिन्द बाइवशन, पजितान शपाब ने, वो दुग हो दो गूटएट, शितान शपाव, ने, वो दूबन, जो दूफाँ निहां, जो, पूटन, जो, दूबन, पूटन, दूखश्य थे, ल